Hello friends, welcome to PDrecipes. आज हम बनाएंगे कच्चे आम की खट्टी मीठी चटपटी चटनी। इसके साथ आप दो रोटी ज़्यादा खा लेंगे। तो आइए देखते हैं इसकी रेसिपी। तो ये चटपटी चटनी बनाने के लिए हमने लिया यहाँ एक आम, थोड़ी सी पुदीना की पत्तियाँ, थोड़ा सा हरा धनिया और एक हरी मिर्च, साथ ही थोड़ा सा जीरा लिया है और थोड़ा सा हमने धनिया लिया है, थोड़ा नमक और शक्कर। सबसे पहले क्या करेंगे, आम के ऊपर का जो छिलका है इसे हटा लेंगे। मिर्च जो है, मिर्च को इस तरीके से हम बीज से काट लेंगे। इसके अंदर की जो बीज होती है ये बीज हम हटा लेंगे और धनिया और पुदीना अच्छे से साफ करके धो लेंगे। जीरा और धनिया को हमें भूनना है, तो एक कढ़ाई गरम करेंगे और इसमें जीरा और धनिया को हम धीमी आंच पर थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसे पकाना नहीं है एकदम से, इसमें हल्की सी सौंधी सी खुशबू आने लगे बस। तो एक से दो मिनट तक इसे ऐसे चलाना है और ये हमारा धनिया जीरा तैयार है। तो अब हमें चटनी पीसनी है। तो ये सबसे पहले जीरा और धनिया हमने ले लिया मिक्सी के पॉट में। इसमें डाल देंगे हम शक्कर और नमक। शक्कर हमने एक चम्मच लिया है और नमक वन फोर्थ चम्मच। इसे हम सबसे पहले पीस लेंगे क्योंकि धनिया जीरा है ना, इसका अच्छा बारीक पाउडर हो जाना चाहिए। तो देखिए जब हमने इसे बहुत अच्छा सा पीस लिया, देखिए एकदम फाइन पाउडर बनके तैयार हो गया है। अब ये जो आम है ना, इसका इस तरीके से ऊपर से हम छिलका निकाल लेंगे, ऊपर का हरा कवर सारा का सारा निकाल लेंगे और इसको काट के इसके इस तरीके से छोटे-छोटे पीस कर लेंगे और इसकी गुठली जो है इसे हम हटा देंगे। हरी मिर्च, हरा धनिया और पुदीना को भी हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो ये जो मिक्सी में हमने अच्छे से पाउडर बना के रख लिया है, इसमें अब हम डालेंगे ये बारीक कटी हुई हरी मिर्चें और आम के टुकड़े। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे साफ पुदीना की थोड़ी सी पत्तियाँ, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, और धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। अब इसे हमें ढककर पीसना है। ये देखिए इसे हमने अच्छे से पीस लिया है। अब ये बहुत दरदरा है, अभी हमने इसमें पानी नहीं डाला था। अब हम इसमें आवश्यकता अनुसार थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे बहुत अच्छा पीस लेंगे। अगर आपको दरदरी चटनी पसंद है तो आप थोड़ा कम पानी डालिए और बहुत आपको चिकनी चटनी पसंद है तो आप थोड़ा पानी डाल के अच्छे से पीस लीजिए। तो ये देखिए ये बहुत ही बढ़िया खट्टी मीठी चटपटी कच्चे आम की चटनी बनकर तैयार है। इसे ऐसे ही रोटी और पराठे के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। आप इसके साथ दो रोटियां ज़्यादा खाएंगे।
अब मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।